नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संदीप पांडे और आप देख रहे हैं Gujarat Educator चैनल। तो फ्रेंड आइए स्टार्ट करते हैं आज की class. Welcome in Gujarat educator. Today we study physics part 10। First question आज का है, कौन सा वायु प्रदूषण दिल्ली में मोटरों से नहीं निकलता है? SO2, fly ash, hydrocarbon या CO? क्या होगा इसका राइट आंसर? तो फ्रेंड इसका राइट आंसर है option number A SO2। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, संसार का वह वह नगर जहां अधिकतम SO2 प्रदूषण है? मिलान इटली, सियोल दक्षिण कोरिया, नई दिल्ली भारत, न्यूयॉर्क अमेरिका। संसार का वह नगर जहां अंतिम अधिकतम SO2 का प्रदूषण होता है, सल्फर डाइऑक्साइड का प्रदूषण होता है, उस नगर का नाम बताइए। सो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है option number B Seoul, South Korea. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, किस सैटेलाइट ने ओजोन क्षेत्र की उपस्थिति दर्शाई? जियोन, टायरोन, एन, निम्बस 7 या लेडर सेट 3? किस सैटेलाइट ने ओजोन क्षेत्र की उपस्थिति दर्शाई थी, यानी ओजोन छेद, ओजोन में जो छेद हो गया था? इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी निम्बस 7। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, वायुमंडल में CO2 की मात्रा कितनी होती है लगभग? Zero point double zero three, zero point zero three, zero point three, three point zero. CO2 की मात्रा कितनी है वायुमंडल में? सो फ्रेंड्स वायुमंडल में CO2 की मात्रा बताइए कितनी है? तो फ्रेंड वायुमंडल में CO2 की मात्रा 0.03 है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, प्रदूषण, प्रदूषित वायु में अधिक साधारणतः पाई जाने वाली धातु क्या है? कैडमियम, सीसा, पारा या जिंक? प्रदूषित वायु में साधारणतः पाई जाने वाली धातु क्या है? कैडमियम, सीसा, पारा या जिंक?
तो फ्रेंड्स इसका right answer option number A cadmium. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, विनाइट्रोजनीकरण पर उत्पन्न दृश्य गैस किसकी क्रिया से उत्पन्न होती है? Bacillus species, Propionibacteria species, Chromobacterium या राइजोबियम स्पीसीज। विनाइट्रोजनीकरण करने पर कौन सी दृश्य गैस किसकी क्रिया से उत्पन्न होती है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है Bacillus species, option number A is the right answer. अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, एसओ टू या उसके रूपांतरित पदार्थों के अभाव में क्या है? कुछ क्लोरोफिल का नाश, जीवद्रव्य का संकुचन, गाल्जी का नाश, कुछ नहीं। एसओ टू या उसके रूपांतरित पदार्थों के प्रभाव में कुछ है, किसका मतलब इफेक्ट है? What is the right answer of this particular question? तो फ्रेंड एसओ टू और उसके रूपांतरित पदार्थों में जो प्रभाव होता है वो क्लोरोफिल का नाश कर देता है, पौधों में पत्तियों का हरा रंग नष्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है, जैविक रूप से कौन सा परितंत्र सबसे अधिक उत्पाद है? कधारी मैदान, तटीय मैदान, साधारण भूमि या उथला समुद्र? जैविक रूप से कौन सा परितंत्र सबसे अधिक उत्पादक है? कधारी मैदान, तटीय मैदान, साधारण या कृषि भूमि या उथला समुद्र? What is the right answer of this particular question? तो फ्रेंड का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कधारी मैदान। ठीक है फ्रेंड्स, एक मिनट, ये रॉन्ग आंसर है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, साधारण कृषि भूमि। जो कृषि भूमि है वो सबसे अधिक उत्पादक क्षमता रखती है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, किस परितंत्र में प्रजाति भिन्नता सबसे अधिक है? उष्णकटिबंधीय वन, वर्षा वन, मरुस्थल वन या घास भूमि? किस परितंत्र में प्रजाति भिन्नता सबसे अधिक है बताइए?
उष्णकटिबंधीय वन, वर्षा वन, मरुस्थल या घास भूमि। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी वर्षा वन। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, समुद्र जिसे सागरी मरुस्थल कहते हैं वो क्या है? सारगैसो सागर, लाल सागर, अरब सागर या जापान सागर? समुद्र जिसे सागरी मरुस्थल कहते हैं वो क्या है? सो फ्रेंड्स का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सारगैसो सागर, ये समुद्र का मरुस्थल है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, खाद्य श्रृंखला का विचार सर्वप्रथम किसने दिया? Lindeman, George Hecker, A G Tansley, I P M Odum. बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? खाद्य श्रृंखला का सर्वप्रथम किसने विचार दिया था? सो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए लिंडमैन। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, मृत पदार्थों तथा उसमें उपस्थित जीवाणुओं का भक्षण करने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? डेट्रीवोरस, ओमनिवोरस, कार्निवोरस या डिम्पो decomposers? Decomposers. What is the right answer of this particular question? मृत पदार्थों तथा उसमें उपस्थित जीवों का भक्षण करने वाले जंतुओं को क्या कहा जाता है? सो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए डेट्रीवोरस। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, किसी परिस्थिति इकाई में निश्चित समय पर पाई जाने वाली जैविक घटकों का द्रव्यमान को क्या कहते हैं? बायोमास, जियोमास, इकोमास या इनमें से कोई नहीं? सो फ्रेंड्स इसका right answer option number A biomass. अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, पारिस्थितिकी पिरामिड, पारिस्थितिकी पिरामिड की संकल्पना देने का श्रेय किसको जाता है? C E Elton, E P Odum, Lindeman या जॉर्ज हेकर? पारिस्थितिकी पिरामिड की संकल्पना देने का किसको श्रेय जाता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी लिंडमैन। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, कौन सा पिरामिड सदैव सीधा बनता है, उल्टा कभी नहीं? संख्यात्मक पिरामिड, पारिस्थितिकी पिरामिड, ऊर्जा पिरामिड या इनमें से कोई नहीं? कौन सा पिरामिड सदैव सीधा बनता है?
सो फ्रेंड इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पारिस्थितिकी पिरामिड। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, किसके पोषण स्तर में सबसे अधिक ऊर्जा होती है? शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी या प्राथमिक उत्पादक? किसके पोषक स्तर में सबसे अधिक ऊर्जा होती है? सो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सर्वाहारी। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, सामान्यतः पौधों के लिए आवश्यक ऊर्जा मूल्य का मान कितना होता है? फोर किलो कैलोरी पर ग्राम, चौदह किलो कैलोरी पर ग्राम, चार सौ चालीस किलो कैलोरी पर ग्राम या पाँच किलो कैलोरी पर ग्राम। सामान्यतः पौधों के लिए आवश्यक ऊर्जा मूल्य का मान कितना होता है? चार किलो कैलोरी, चौदह या चार सौ चालीस या पाँच। तो फ्रेंड का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी फाइव। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, वायु प्रदूषण नहीं है ताप विद्युत शक्ति केंद्र, परागकण, डीजल इंजन या जल विद्युत शक्ति केंद्र। इन चारों में से वायु प्रदूषण किससे नहीं होता है? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ताप विद्युत शक्ति केंद्र, ताप विद्युत शक्ति केंद्र। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अम्लीय वर्षा का कारण क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड प्रदूषण, पीड़कनाशी या धूलकण। अम्लीय वर्षा का कारण क्या है? तो फ्रेंड्स अम्लीय वर्षा का कारण जो है किसका प्रदूषण बताइए। तो फ्रेंड अम्लीय वर्षा का प्रदूषण जो है सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आज का लास्ट क्वेश्चन है, जेट विमानों द्वारा उत्पन्न एरोसोल में कौन सा मुख्य प्रदूषण होता है? फ्लोरोकार्बन, SO2, CO2 या CO? Jet विमान द्वारा उत्पन्न एरोसोल में मुख्य कौन सा प्रदूषण होता है? तो फ्रेंड इसका राइट आंसर है option number B SO2 यानी सल्फर डाइऑक्साइड। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का क्लास, और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और घंटी के बटन को ज़रूर ऑन कर दीजिए, ठीक है फ्रेंड्स।
Friends, thanks for watching this video class. Download PDF, go to Telegram T dot me slash Gujarat educator. तो फ्रेंड्स, आज की क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं।